The next issue is related to governor's power. हाल फिलहाल में एक काफी कंट्रोवर्शियल सिचुएशन निकल कर आई तमिलनाडु से। तमिलनाडु में जो गवर्नर है उनकी एक्शन की वजह से ये देखा जा रहा है कि गवर्नर की पावर एग्जैक्टली है कितनी। हुआ क्या एग्जैक्टली? एक मिनिस्टर है तमिलनाडु में, उनको एक्चुअली ईडी ने अरेस्ट कर लिया था। अरेस्ट करने के बाद उनके ऊपर इन्वेस्टिगेशन वगैरह साइड में चल ही रहा था कि उन्होंने कहा कि भाई हमारी तबीयत खराब है, तो उन्हें हॉस्पिटल में ले जाया गया, उनकी बाईपास सर्जरी वगैरह कराई जा रही थी। अब ये सब चीजें जब हो रही थी तो वहां की जो चीफ मिनिस्टर है उन्होंने सोचा कि ये जो इनकी मिनिस्ट्री है वो किसी और को एलोकेट कर देते हैं, और ऑब्वियसली बात है चीफ मिनिस्टर ये चीज कर सकता है। तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर गए गवर्नर के पास और गवर्नर के पास एक प्रपोजल रखा कि मुझे ये वाली मिनिस्ट्री किसी और को देनी है। कंट्रोवर्सी तब निकल कर आई जब गवर्नर ने इस प्रपोजल को सीधे रिजेक्ट कर दिया, कहा कि ये नहीं करूंगा। अब इंटरेस्टिंग बात है, क्या गवर्नर के पास ऐसी कोई डिस्क्रिशनरी पावर होती है? हमें ये समझने के लिए आर्टिकल 164 समझना होगा। आर्टिकल 164 क्लॉज 1 क्लियरली कहता है कि चीफ मिनिस्टर को गवर्नर अपॉइंट करेगा और उसके बाद बाकी के मिनिस्टर्स को जो अपॉइंट किया जाएगा उसके लिए चीफ मिनिस्टर एडवाइस करेगा गवर्नर को। यानी किसी भी मिनिस्टर को अपॉइंट करना गवर्नर के मन मर्जी पे नहीं है, गवर्नर चीफ मिनिस्टर की एडवाइस के ऊपर ये काम करेगा। तो ऑब्वियस सी बात है, किसी मिनिस्टर को अपॉइंट करना हो या फिर किसी मिनिस्टर को कोई पोर्टफोलियो एलोकेट करना हो, पावर गवर्नर की अपनी डिस्क्रिशनरी पावर नहीं हो सकती। ये चीज हमें आर्टिकल 164(1 से पता चलती है। और इसीलिए जो तमिलनाडु की स्टेट गवर्नमेंट है, जो चीफ मिनिस्टर है, उन्होंने कहा कि ऐसी हरकतें करके गवर्नर फेडरलिज्म के प्रिंसिपल्स को वायलेट कर रहे हैं। अब हमें अगर गवर्नर की पावर्स को ठीक से समझना है, गवर्नर की पावर्स अलग-अलग हैं। अगर हम स्पेसिफिकली स्फीयर वाइज देखें कि गवर्नर की पावर कौन सी है, अगर मैं गवर्नर के एग्जीक्यूटिव पावर्स की बात करूं, एग्जीक्यूटिव पावर्स है जैसे चीफ मिनिस्टर को अपॉइंट करना, ये एक एग्जीक्यूटिव पावर है गवर्नर। अगर मैं लेजिस्लेटिव बात करूं, लेजिस्लेटिव स्फीयर में क्या पावर है गवर्नर की, तो ऑर्डिनेंसेस बनाना, ऑर्डिनेंसेस निकलते हैं, प्रेसिडेंट के पास भी पावर है, गवर्नर के पास भी पावर है। अगर मैं जुडिशियल बात करूं, जुडिशियल स्फीयर में, तो पार्डनिंग पावर जो कि प्रेसिडेंट के पास भी है और गवर्नर के पास भी है। तो गवर्नर के पास पावर्स तो कई सारे हैं, लेकिन इशू तब निकल के आता है जब गवर्नर अपने स्फीयर से बाहर निकलकर, अपने जुरिस्डिक्शन से बाहर निकलकर एक्शंस करने लगता है, जिस पर सवाल उठाए जाते हैं। अब ऐसा नहीं है कि तमिलनाडु के गवर्नर ने ये पहली बार किया या फिर सिर्फ तमिलनाडु के गवर्नर ने किया। कई बार ऐसे इंस्टेंसेस देखे गए हैं जहां पर party politics in constitutional post के अंदर आ जाती है। नोटिस किया गया है कि जहां कहीं भी सेंट्रल गवर्नमेंट को छोड़कर अलग जो पार्टी वाली सरकार है स्टेट गवर्नमेंट्स में, वहां पर स-, जो गवर्नर है और चीफ मिनिस्टर है, इनके रिलेशंस खासा अच्छे नहीं होते। अगर हम वेस्ट बंगाल का एग्जाम्पल देखें, हम तमिलनाडु का भी देखें, केरला का देखें, हर जगह पर ये इशू बार-बार दिखाई देता है that there is partisan functioning by governor. पहली चीज, कोऑर्डिनेशन ठीक से नहीं है। और कई बार क्या करते हैं गवर्नर, गवर्नर के पास आर्टिकल 200 के तहत एक पावर है कि वो चाहे तो किसी बिल को असेंट देने की जगह वो बिल प्रेसिडेंट के रिकमेंडेशन के लिए रख सकते हैं, यानी प्रेसिडेंट चेक करेंगे वो बिल कैसा है, पास करना है नहीं करना है।
जब आप प्रेसिडेंट को रेकमेंड करते हो बिल, इसकी वजह से आपका बिल डिले हो जाता है, एसेंट तुरंत मिलता नहीं है। तो जो स्टेट गवर्नमेंट अपनी तरफ से पॉलिसीज चलानी चाहती है, कुछ वेलफेयरिज्म करना चाहते हो, कुछ भी हो, उनकी एक्शंस उस टाइम पीरियड के लिए रुक जाती है। और वैसे भी प्रेसिडेंट के ऊपर ऐसा कुछ रूल तो है नहीं कि आपको कितने दिनों में इस चीज़ को असेंट देना है, तो ये इशू आ जाता है। बार-बार ये भी चीज़ देखी गई, अगर किसी पोजीशन पे, किसी पोस्ट पे किसी को अपॉइंट करना है तो मान लो कैबिनेट ने प्रस्ताव पारित किया कि इस इस पर्सन को इस पर्टिकुलर पोस्ट पे आपको अपॉइंट करना है, गवर्नर ने क्या कर दिया, रोक दिया, कहा रिजेक्टेड। तो ये चीजें बार-बार होते हुए दिखी है गवर्नर के ऑफिस को लेकर। और सवाल ऐसे भी उठे हैं कि क्या गवर्नर एक सेंटर के एजेंट की तरह काम करता है और ना कि एक कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट की तरह, जिनका काम है कि वो स्टेट के एग्जीक्यूटिव के हेड को हेड को रिप्रेजेंट करे या फिर हेड बन के काम करे। इसके ऊपर कई बार कुछ कमिटीज भी बैठी है, जैसे हम नाम देख सकते हैं Rajamannar committee, Punchhi commission, Sarkaria commission, Venkatachaliah commission. सभी कमीशंस ने बार-बार एक ही चीज दोहराई कि चीफ मिनिस्टर और गवर्नर के बीच में कोऑर्डिनेशन डेवलप करने की जरूरत है if we want smooth functioning of the state government. तो ये थी न्यूज़, बाकी कुछ अपडेट आता है तो हम नेक्स्ट वीडियो में इसके बारे में जानेंगे। Thank you.